Welcome back दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं TDBF fighter jet और Rafale fighter jet के बारे में। तो दोस्तों एक तरीके से ये कंपेयर वीडियो होने वाला है, तो चलिए अभी वीडियो को शुरू करते हैं। इंडियन नेवी के लिए TDBF fighter jet develop किया जा रहा है। इस फाइटर जेट की खासियत यह है कि जो भारत के फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट में एवियोनिक्स, रडार और जितने भी सिस्टम्स लगने वाले हैं वही system same TDBF fighter jet में भी लगने वाले हैं। एक तरीके से Amca fighter jet का नॉन स्टेल्थ वर्जन इस फाइटर जेट को कह सकते हो आप। हाँ, डिज़ाइन में कुछ फ़र्क है, लेकिन अगर हम एवियोनिक्स, रडार, इंजन और बाकी जितनी भी चीज़ों की बात करें तो वो Amca fighter jet से ही आने वाली है। वही अगर हम Rafale fighter jet की बात करें तो इसमें एडवांस एवियोनिक्स रडार का यूज़ तो किया गया है, लेकिन ये Amca fighter jet जितना कैपेबल फाइटर जेट नहीं होगा और इसमें जो सिस्टम यूज़ किए गए हैं वो एक 4.5 जनरेशन फाइटर जेट के सिस्टम है, ना कि एक true fifth generation fighter jet के। तो इस वजह से भी Rafale fighter jet को यहाँ डिसएडवांटेज मिलता है। तो अब हम बात करेंगे दोनों ही फाइटर जेट के रडार के बारे में। तो जो रडार लगा है Rafale fighter jet में वो है 850 टीआर मॉड्यूल वाला रडार, जिसकी मैक्सिमम रेंज 250 किलोमीटर तक के है। ये एक ऐसा रडार है और बहुत ही ज़्यादा एडवांस रडार कह सकते हो आप इसे, जिसकी मैक्सिमम रेंज 5 मीटर आरसीएस वाले ऑब्जेक्ट के लिए 250 किलोमीटर है। वही जो TDBF fighter jet में लगने वाला रडार है वो 1000 से 1200 टीआर मॉड्यूल्स के साथ आना है, जिस कारण इजीली जो TDBF fighter jet है उसकी 5 मीटर स्क्वायर के ऑब्जेक्ट के लिए ट्रैकिंग रेंज 300 से 350 किलोमीटर तक हो जाती है। अगर हम रडार क्रॉस सेक्शन की बात करें तो TDBF fighter jet का radar cross section Rafale fighter jet से कम होने वाला है, जिस वजह से Rafale fighter jet को TDBF fighter jet पहले डिटेक्ट भी कर लेगा। रडार भी ताकतवर है, रडार क्रॉस सेक्शन भी कम है, तो इजीली Rafale fighter jet को बियॉन्ड विजुअल रेंज की फाइट में एलिमिनेट कर देगा। तो डिटेक्शन की तो बात हो गई, अब बात करेंगे वेपन्स की। तो ये कैपेबल होगा अस्त्रा सीरीज़ के M K one, M K two, M K three को फायर करने में। वही जो यूरोपियन कंट्रीज़ हैं उनकी मीटियोर को भी, जो कि Rafale fighter jet में भी इंटीग्रेट है, तो एक तरीके से सारी तरह की ये मिसाइल फायर करने में कैपेबल होगा एयर टू एयर। तो बात करें तो यहाँ बड़ा वेपन पैकेज भी है। अगर हम बात करें Rafale fighter jet की तो मीटियोर जैसी डेडली मिसाइल तो है, लेकिन पहले Rafale fighter jet detect हो जाएगा, जिस वजह से चांसेस है कि Rafale fighter jet eliminate हो जाए। वही अगर हम बात करें कि कौन सा इंजन ज़्यादा थ्रस्ट डेवलप करता है दोनों फाइटर जेट में से, तो हमें इजीली आंसर मिलेगा TDBF का। तो दो TDBF में जनरल इलेक्ट्रिक के F four one four engine लगने हैं, जो कि 98 के का थ्रस्ट डेवलप करते हैं, जो कि इसे मैक 1.6 की स्पीड अचीव करने में मदद करेंगे। वही अगर हम बात करें Rafale fighter jet की, तो Rafale fighter jet में स्निकमा एम एटी एट लगा है, जो कि 75 के की वेट थ्रस्ट डेवलप करता है, जो कि उसकी मैक्सिमम थ्रस्ट भी कह सकते हो आप। तो इजीली जो ये फाइटर जेट है इस स्पीड के साथ 1.8 मैक की स्पीड पे ट्रैवल कर सकता है। तो यहाँ स्पीड का एडवांटेज तो है, लेकिन T D B F fighter jet को अभी तक के डेवलप नहीं किया गया है, जिस वजह से हम ये नहीं कह सकते कि T D B F fighter jet की जो मैक्सिमम स्पीड है वो सिर्फ 1.6 मैक्स होगी, वो भी दो इतने बड़े इंजन्स के साथ। और जब इसमें इंजन का अपग्रेड किया जाएगा, जब इसमें 110 से 120 के एन का इंजन लगाया जाएगा, तब भी इसकी स्पीड जो है वो इंक्रीज होने वाली है। तो कुल मिला के जो Rafale fighter jet है उसे ईजिली आउट परफॉर्म कर देगा। अब हम बात करेंगे एयर टू ग्राउंड रोल में यूज़ होने वाले वेपन्स की। तो एयर टू ग्राउंड कैपेबिलिटीज़ की जब हम बात करेंगे तो दोनों ही फाइटर जेट मेनली डेवलप किए जा रहे हैं एयर टू ग्राउंड रोल के लिए। अगर हम देखें तो Rafale fighter jet air superiority तो कर सकता है, लेकिन ज़्यादातर जो मिशन है Rafale fighter jet के वो एयर टू ग्राउंड ही होने वाले हैं। अगर हम बात करें T D B F fighter jet की, तो ये तो डेवलप ही किया जा रहा है एंटी शिप रोल के लिए। तो दोनों ही फाइटर जेट एक तरीके से ज़्यादातर ग्राउंड रोल या एंटी शिप रोल के लिए ही डेवलप किए गए हैं। यहाँ जो T D B F fighter jet है ब्रह्मोस मिसाइल को ले जाने में कैपेबल होगा। वही अगर हम Rafale fighter jet की बात करें तो Rafale fighter jet Scalp cruise missile को ले जाने में कैपेबल होगा। अगर रेंज के मामले में देखें तो दोनों इक्वल ही पड़ेंगे, लेकिन हाँ स्पीड जो है ब्रह्मोस की वो ज़्यादा है और ब्रह्मोस के एक्सटेंडेड रेंज वर्जन भी आने वाले हैं, हालांकि स्कैल्प के भी एक्सटेंडेड रेंज वर्जन आने वाले हैं। तो कुल मिला के अगर हम बात करें तो ईजिली जो T D B F fighter jet है वो आउट परफॉर्म कर रहा है। अब बात करेंगे हम रेंज की। तो सबसे पहले अगर हम कॉम्बैट रेंज की बात करें Rafale fighter jet के, तो तीन फ्यूल टैंक्स के साथ इसकी कॉम्बैट रेंज हो जाती है 1500 किलोमीटर। वही जो T D B F fighter jet है उसकी रेंज यहाँ 1500 से 1600 किलोमीटर तक ही होने वाली है, सेम तीन फ्यूल टैंक के साथ। तो एक तरीके से इक्वल ही परफॉर्मेंस है। अब बात करेंगे अगर हम इनकी फेरी रेंज की, तो जो Rafale fighter jet है उसकी फेरी रेंज है लगभग 3500 किलोमीटर। वही जो हमारा T D B F fighter jet है उसकी यहाँ 4000 किलोमीटर होने वाली है। तो थोड़ा जो T D B F fighter jet है वो यहाँ लॉन्ग रेंज मिशन के लिए अच्छा साबित होगा। वही अगर हम बात करें कि कौन सा फाइटर जेट ज़्यादा मैन्यूवरेबल होगा तो ये कहना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल होगा, क्योंकि यहाँ दोनों ही फाइटर जेट प्लस नाइन और माइनस थ्री जी तक के मैनूवर करने में कैपेबल होने की वजह से हम यहाँ कुछ भी नहीं कह सकते। वैसे भी डॉग फाइट में ज़्यादातर पायलट की स्किल ही काम आती है तो जो ज़्यादा ट्रेन होगा पायलट वही डॉग फाइट में जीतने वाला है। तो कहने का मतलब ये है कि जो मैन्यूवरेबिलिटी है वो दोनों ही फाइटर जेट की सेम होने वाली है। तो अब हम जैमिंग सिस्टम की बात करेंगे तो राफेल में लगा है स्पेक्ट्रा जैसा जैमिंग सिस्टम, जो कि इजीली बड़े से बड़े थ्रेट को जो कि Rafale fighter jet की तरफ आ रहा है, चाहे एयर टू एयर मिसाइल हो या long range air to air missile, उसे बीच में ही जैम करने में कैपेबल है। देखा जाए तो स्पेक्ट्रा एक पूरा का पूरा सिस्टम है, यानी जैमिंग सिस्टम में अलग अलग सिस्टम आते हैं, अलग अलग जगह इंस्टॉल किए जाते हैं, तो स्पेक्ट्रा इन सब का मिलके एक कंबाइंड जैमिंग सिस्टम बनता है। तो अगर हम बात करें TDBF में कैसे जैमर्स लगने वाले हैं, तो सीधे से जो जैमर्स होंगे वो कैपेबल होंगे रशियन मिसाइल को काउंटर करने में, या रशिया बेस्ड जो चाइना वेपन बनाता है एयर टू एयर उन्हें काउंटर करने में। इसराइल भी हमारे जैमिंग सिस्टम बनाने में मदद करता है, तो एक तरीके से ये कैपेबल हो गए उन थ्रेट को काउंटर करने में जो कि यूएस की air to air missile create करते हैं। और जैसा कि फ्रांस तो है ही मदद करने के लिए हमारी, तो हमारा जो जैमिंग सिस्टम होगा वो कैपेबल होगा इन सभी जैमिंग सिस्टम से ज़्यादा अच्छा होगा और एक्यूरेट होगा। तो कहने का मतलब ये है कि तीन देशों की टेक्नोलॉजी मिलके, तीन से चार देशों की टेक्नोलॉजी मिलके भारत के पास आने वाली है और भारत इसे कंबाइन करके और भी ज़्यादा अच्छा एक नया प्रोडक्ट बनाने वाला है। हम ये नहीं कह सकते कि जो T D B F fighter jet है उसमें किसी देश की टेक्नोलॉजी नहीं लगेगी। तो कहने का मतलब सिर्फ ये है कि भारत जो वेपन बना रहा है वो बहुत ही ज़्यादा एडवांस होने वाला है। उसमें हर एक देश की अप्रॉक्सीमेटली आप कह सकते हो कि टेक्नोलॉजी इंक्लूड की जाने वाली है, चाहे अगर हम बात करें यूएस की, रशिया की या फ्रांस जैसे यूरोपियन देश की या इसराइल की। तो दोस्तों इस वीडियो को हम बस यही ख़त्म करते हैं और आज का जो हमारा विनर रहा वो रहा T D B F fighter jet, इसके एडवांस वेपन पैकेज और एडवांस एवियोनिक्स और एडवांस इक्विपमेंट्स होने की वजह से easily T D B F fighter jet Rafale fighter jet को आउट परफॉर्म कर देगा। तो दोस्तों हम ऐसा नहीं कर रहे कि Rafale fighter jet एक ख़राब फाइटर जेट है। Rafale fighter jet अभी भी दुनिया का सबसे ज़्यादा ताकतवर फाइटर जेट है, लेकिन हर एक फाइटर जेट की या किसी भी चीज़ की एक लिमिट होती है और उसे उसी लिमिट तक ला के खड़ा किया जा सकता है और Rafale fighter jet अप्रॉक्सीमेटली अपनी मैक्स लिमिट पे खड़ा है। तो इस वीडियो को हम बस यही तक रखते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो मेक श्योर कर लो कि आपने वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को हिट कर दिया है। हम मिलेंगे आपसे हमारी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए Jai Hind.